सुक्रबातन बचों आलने आंगों को संस्क्रित में सरीर के अंगों के नाम के वारे में बता हुए आईए बिटे हैं शरीर के आंगों को संस्क्रिप में क्या होते हैं बच्वों बिटे यहां पे दिया है केसब केसब का हिंदी होता है बाल यहां बाल को संस्क्रिप में क्या करते हैं केसब इसी तरह से यहां पे देल्टरम देल्टरम का हिंदी होता है आंग आपको संस्क्रिट में नित्रब होते हैं अब यह आपके नासिता, नासिता का रख होता है नाम चीबुगं, पोडी, चीबुगं का रख होता है पोडी पोडी को संस्क्रिट में चीबुगं होते हैं अग शी तरह से है वच्षा, वच्षा का हिंदी होता है चाती चाथी को संस्क्रिट में वच्छा बोलते हैं इसी तरह संस्क्रिट में हस्ता हस्ता का होता है या नाम की संस्क्रिट होती है हस्ता अब इधर देखिए अंगली अंगली को जिंदी होती है उंगली उंगली को संस्क्रिट में अंगली बोलते हैं इसी तरह सिर्फ पादव, पादव का हिति होता है पैर, पैर को संस्क्रिफ में पादव होते है, सिर्फ पाद होता है सिर्फ, सिर्फ को संस्क्रिफ में सिर्फ होते हैं, अब है मस्तकम, मस्तकम का अथ होता है माथा, माथा का संस्क्रिफ होता है मस्तकम, कर्ड़, कर्ड़ का कान की संस्क्रीट होती है कर्ड़,ोस्टो, का हिंडी होता है मूद, तो उस्ट होते है ग्रिवा, गर्दन को संस्क्रीट में ग्रिवा होती है अब आपने लेटें उदरम, उदरम की इंदी होती है पेड, पेड को संस्क्रिक में उदरम होती है, जानू, जानू की इंदी होती है गुड़ना, गुड़ना को संस्क्रिक में जानू होती है, चर्ड़, काथ होता है पेड, पेड की संस्क्रिक होती है चर्ड़, तबच्चो आज आप लोग में संस्क्रिप में शरीर के अंगों के नाम के बारे के पढ़े हैं फिर सके पीजिए केशव केशव काथ पता है बार निक्रम आख नासिका नाख चिबुकं खोड़ी वच्षा छाथी फस्ता हाथ इसी तरह से अंधली उंबली पादा, पै, सीर, सिर, मस्तकं, माखा, करड़, कान, ओस, भूण, भिवा, गर्दन उदरन, पे, जानू, उठना, चरड़, पै बच्चों आज में जितना सरीर के अंगों के नाम लिक्वाएं को आपनों इसको अपनी कोटी में लिक्रें के इसका संस्क्रिप्नी और हिंडी मी और इसको याग हम कर लेंगे पस आज की नहीं काहीं भलेंगा